क्रिकेट की बमचक is sponsored by My11 Circle.
मेरी टीम खेल रही है और आपकी माई इलेवन सर्कल पे अपनी टीम बनाओ और मुझे हराओ। खुद को चैंप समझते हो तो play with champions. Download My eleven circle app now.
IPL 2020 का रोमांच कितना कुछ बयां कर रहा है। अभी तक सिर्फ 10 मैच खेले गए हैं और दो दो Superover ने IPL season 2020 को लगभग हिट कर दिया है, क्योंकि सांसें रोकने वाले मैच हर नए दिन के साथ देखने को मिल रहे हैं। हाल ही में राजस्थान और पंजाब के बीच एक रोमांचक मैच हुआ था और उसके अगले ही दिन, जी हाँ, Mumbai Indians और Royal Challengers Bangalore के बीच एक Superover वाला मैच देखने को मिला। ये मैच पहले टाई हुआ और आखिर में Superover में बैंगलोर ने Mumbai को हराकर इस मैच पर अपना कब्जा जमा लिया। इस मैच में क्या हुआ शुरू से थोड़ा सा बताते हैं। Rohit Sharma ने पहले टॉस जीता और बैंगलोर को बैटिंग के लिए बुला लिया। बैंगलोर ने 20 ओवर में 201 रनों का बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। RCB के लिए सबसे ज्यादा रन डिविलियर्स ने बनाए, उनका साथ दिया जी हाँ देवदत्त पडिक्कल और एरॉन फिंच ने। इन दोनों ने भी डिविलियर्स के साथ साथ अर्धशतक बनाए। जवाब में Mumbai की टीम भी 20 ओवर खेली और 201 रन पे रुक गई। Ishan Kishan ने शानदार 99, Pollard ने 60 रन की नॉट आउट इनिंग खेली, जिसकी मदद से ये स्कोर खड़ा हुआ और आखिर में मैच टाई रहा। लेकिन आखिरी ओवर में आउट होकर लौटे Ishan Kishan Superover में बैटिंग के लिए क्यों नहीं आए, ये सवाल हर Mumbai इंडियन के फैन के जहन में है। इसका खुलासा खुद कप्तान Rohit Sharma ने किया है। Rohit Sharma ने मैच के बाद बताया कि आखिर क्यों Ishan Kishan की जगह वो खुद Pollard और Pandya के साथ आए। Rohit ने कहा, ईशान 99 रन की पारी और इतनी देर तक खेलकर पूरी तरह से ड्रेन हो गए थे। वो पूरी तरह से Superover के लिए कंफर्टेबल भी नहीं थे, वो बिल्कुल भी फ्रेश महसूस नहीं कर रहे थे। इसलिए हार्दिक वो एक खिलाड़ी थे जिन पर हम बड़े शॉट्स के लिए विश्वास कर सकते थे। Rohit Sharma ने साफ कर दिया कि Ishan Kishan Superover में खेलने के लिए पूरी तरीके से तैयार नहीं थे। हालांकि Rohit ने Ishan Kishan और Kieron Pollard की पारी की तारीफ भी की। उन्होंने कहा, ये कमाल का मैच रहा। जब हमने बल्लेबाजी शुरू की तो हम मैच में कहीं भी नहीं थे, लेकिन ईशान ने लाजवाब पारी खेलकर मैच में हमारी वापसी करवाई। पॉली भी हमेशा की तरह शानदार नजर आए। Ishan Kishan ने मैच में पहले 20 ओवर तक फील्डिंग की। इसके बाद Mumbai की बैटिंग के टाइम 14वीं गेंद पर ही सूर्य कुमार यादव का दूसरा विकेट गिरा और Ishan Kishan बैटिंग के लिए आ गए। वो 20वें ओवर की 5वीं गेंद तक खेले। हालांकि वो अपने शतक और टीम में मैच को जीत दिलाने से चूक गए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आपने इसे यूट्यूब पर देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर आप इसे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए। कैमरे के पीछे है जेरी, मैं हूं विपिन। शुक्रिया।